राजधानी Ranchi के रातु अंचल में कुछ लोग अपना घर छीने जाने से भय से परेशान हैं। ऐसे लोगों को रातु अंचल के सीओ द्वारा नोटिस देकर जमीन खाली करने को कहा जा रहा है। क्या है पूरा मामला, जायजा लिया संवाददाता अजय लाल ने।
के नावा सोसो मौजा में पिछले दो दिनों से हाहाकार मचा हुआ है। हाहाकार की वजह है रातू के सीओ राजेश कुमार मिश्रा द्वारा लोगों को दिया गया वह नोटिस जिसमें कहा गया है कि आप दो दिनों के अंदर इस बस्ती को खाली कर दें और यहां से चले जाएं। वजह यह बताई गई है कि नावा सोसो में जो पूरा रातू अंचल के अधीन जो पूरा का पूरा मकान है, करीब 25 से 30 घर है, इसको अब पब्लिक लैंड बताया जा रहा है। जबकि 2010 में लोगों ने रजिस्ट्री कार्यालय से अपने जमीन की रजिस्ट्री कराई, 2021 तक बजाबता इनका म्यूटेशन के बाद रसीद तक कटता आया, लेकिन अचानक से इस पूरे जमीन को पब्लिक लैंड बताया जा रहा है। क्या पूरा मामला है? क्या राजेश कुमार मिश्रा जो सीओ हैं आपकी बात को समझ नहीं पा रहे हैं या फिर कोई दबाव है उन पर?
राजेश कुमार मिश्रा जी के पास जब हम लोग गए और उनको बताएं कि हम लोग को सारा अपडेट पेपर था और बताते हुए हम लोग कितना भी दो दो बार अच्छा कर के बोला कहीं पे भी जाओ, हाई कोर्ट में जाओ, कुछ नहीं होने वाला है। वो लैंड सरकार का लैंड है, डैम का लैंड है और ये सब पेपर हम कुछ नहीं, ये पेपर का कोई वैल्यू नहीं हमके लिए। सर आप ही ने मोटेशन किया है, आप ही ने परमिशन दिया है इस घर को बनाने के लिए, मगर
देखेंगे बोलते समय भावुक हो जाते हैं, कहीं ना कहीं इस बात का इन्हें भय है, डर है कि हो सकता है कि प्रशासन, प्रशासन जबरदस्ती, जबरदस्ती करके इनके आवाज को खाली ना करा दे।
डर है सर, अपडेट रसीद 2021 तक है।
क्या डर सता रहा भैया आपको?
डर सता रहा है कि यहाँ तोड़ने का प्रशासन आके बोल दिया है जो सबको तोड़ देंगे, हटा देंगे, अपना अपना सामान खाली कर लो।
ऐसे तो टूटेगा नहीं। कागज आप लोगों के पास?
जी सर, कागज़ तो है पूरा।
कई महिलाओं को भी मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, कितने अंदर में देखेंगे हाथों में जमीन का कागज लिए हुए, भय है, डर है कि कहीं कुछ ऐसी वैसी बात ना हो जाए जिससे कि, जिससे कि परेशानी हो लोगों को। क्या कहना चाहेंगे माँ जी?
कहना चाह रहे हैं कि हम लोग गरीब आदमी हैं बाबू, हम लोग कैसे कैसे करके बनाए थे और रजिस्ट्री भी हो गया, रसीद भी कट रहा है और हमारा घर भी तोड़ दिया गया है। हम लोग जैसे तैसे रह रहे हैं।
प्रशासन ने, रातू के सीओ ने जो हुक्म जारी किया है उसे वापस लिया जाए। लिहाजा उम्मीद यही की जा रही है कि पूरे मामले में मुख्यमंत्री hemant soren जरूर हस्तक्षेप करेंगे और इन तमाम गरीबों की बस्ती को बचा कर रखेंगे। मुख्यमंत्री से उम्मीद है आप लोगों को? हाथ उठा के बता दीजिए। देखिए, एक ही आसरा, एक ही सहारा कि मुख्यमंत्री hemant soren इनकी बात जरूर सुनेंगे, इनकी गुहार जरूर सुनेंगे और तब इनकी बस्ती भी बची रहेगी और बस्ती बचेगी तो आबादी भी बची रहेगी। उम्मीद की जानी चाहिए कि सूबे के मुख्यमंत्री इन गरीब बस्ती में रहने वाले लोगों की पीड़ा जरूर सुनेंगे। कैमरामैन देवाशीष के साथ अजय लाल, News11 Ranchi.